और दोस्तों कैसे आप मेरणा में और उन पर गोजे से ट्राकिन टेक निउस इनापा 66 में आपका स्वागत है दोस्तों रोज की तरह आज भी हमारा जो टेक निउस एपिसोड है बहुत ही जबरदस टेक निउस के साथ बढ़ा बढ़ा है लेकिन एक निउस जो में एंड में देने वाला हूँ बहुत ही चौका देने वाली है तो जरूर देखिए और एक बात दोस्तों बहुत कम लाइक्स आ रहे हैं आजकल हमें आपकी मदद चाहिए चलिए एक लाइक हिट कर दीजे और करते हैं अब यह एपिसोड चालों दोस्तों हमारे वीडियो मिलने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें दो दिन पहले ही दोस्तों वावी का पी 20 और पी 20 प्रो बड़े जोरो शोरो से लांच हो गया था पैरिस के अंदर और अब इंडिया में भी आ रहा है जिहां उन्होंने उनके वेबसाइट पे ऑफिशल वेबसाइट क होगा चलिए अच्छा है लेकिन एक बात याद रहे कि इसका जो प्राइज है पी 20 का वो अराउंड 52-53,000 तक होने वाला है और जो पी 20 प्रो है वो कुछ 72-73,000 का होगा लेकिन दोस्तों बहुत सारी नहीं नहीं चीज़े है बहुत इनोवेटिव थिंग्स है इस फोन के अ है नौच मुझे तो नौच पसंद नहीं है लेकिन बहुत सारे लोगों को पसंद ये नौच आपको क्या पसंद है जरूर हमें बताए कमेंट सेक्शन में और ज्यादा कुछ खबर दी नहीं है लेकिन नौच आने वाला है ये बताया आइफोन एक से छोटा नौच होने वाला है फिर बाजू को नाच आने वाला ऐसा नहीं है बीच में ही नाच आएगा दोस्तों और दूसरी खबर वन प्लस की तरफ से थोड़ी मजेदार है जी हाँ उनके जो फाउंडर है काल पे उन्होंने एक वीडियो डाला यूट्यूब पे उन्होंने कहा कि भाई ब्लॉक ब्लॉक्चेन मीटख नेवर सेटल लॉक्चेन आपको पता ही है क्रिप्टो करणसी ब्लॉक्चेन पर आदारीत रहती है और बात में उन्होंने कोई दिखा है golden कोई जिसके ऊपर वन प्लस का लोगो था तो उन्होंने कहा कि हम करनसी में कुछ करने वाले हैं और बहुत सार वीडियो है 99% I am sure कि ये एक April Fools जोक है OnePlus की तरफ से बहुत सारे लोग रुके हुए जिनको बड़े फोन अच्छे लगते हैं, Samsung के फोन अच्छे लगते हैं flagship लेवल के फोन अच्छे लगते हैं वो रुके हुए है Samsung Note 9 के लिए and finally कुछ specification सामने आ रहे हैं ये जो फोन होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है 6GB RAM साथ में 845 Qualcomm Snapdragon का प्रोसेसर लेकिन इंडिया में नहीं इंडिया में आएगा उनका Exynos का 9810 प्रोसेसर पे Geekbench पे जो टेस्ट हुए हैं उनके स्कोर्स के हिसाब से ये जो है बहुत अच्छा performance देगा Top of the line performance देगा बाकी कुछ नहीं है S Pen उसके साथ होगा जैसे हर एक Note के साथ होता है और Cameras भी Dual Cameras होने वाले लेकिन इससे ज्यादा कुछ नहीं है एक बात है दोस्तो Note 9 अभी launch नहीं होने वाला है August 2018 के करीब launch होगा ऐसे rumors है और दोस्तो इसनों ने फिर से कमाल कर दिया है जी हाँ उन्होंने आज G-Sat 6A ये जो communication satellite है successfully place कर दिया है orbit के अंदर ये है orbit में जब जाएगा तो उसका 6 meter का wingspan है तो वो बोल करेगा और ये बात करेगा Earth के साथ basically two way communication two way data exchange होगा और इंडिया के कोई भी remotest से remotest area में भी इसका जो है coverage जाएगा इसकी वज़े से ये जो satellite था वो बहुत important था इंडिया के लिए हमारे defense forces के लिए हमारे citizens के लिए और ISRO ने ये successfully किया दोस्तो 400 scientist ने Satish Davan Space Center से जिदर से ये satellite उपर गया orbit में उदर आये थे बहुत परिश्रम किया और successfully launch किया दोस्तो ISRO को मेरा सलाम दोस्तो इस episode के start में मैंने कहा कि मेरे पास एक चौका देने वाली ख़बर है लेकिन ऐसे नहीं है दो है लेकिन एक जो है वो इंडिया से नहीं आ रही है चाइना से आ रही है चाइना बना रहा है एक artificial rain network और वो इतना बड़ा है लेकिन उसके पहले कहा दू artificial rain network क्या होता है basically वो burners लगा रहे है जो mountains है Tibetan plateau है उदर burners लगा रहे है जिसकी वज़े से कुछ chemicals जाएंगे clouds form होंगे और artificially rain भी गिरेगा जी हाँ वो जो area है उदर ज्यादा बारिश नहीं गिरती है उसकी वज़े से ये कर रहे है और उसका जो area है दोस्तो वो Spain आपको country पता है पता है तीन Spain के जितना बड़ा area वो कर रहे है कुछ 16 करोड स्क्वेर किलो मीटर इतने area में ये artificial rain network लगा रहे है इसका मतलब अगर भगवान ने आशिरवाद नहीं दिया rain का तो ये हम खुद ही अपना आशिरवाद बना लेंगे ऐसे कर दिया है चाइना ने लेकिन अच्छी बात है अगर बंजर जमीन होगी और artificially अगर आप बारिश ला सकते हैं तो क्यों नहीं और दोस्तों ये जो आखरी खबर है जो मैंने कहा था कि वही बहुत ही चौका देने वाली है दिल्ली के एक महिला है 30 साल की जिनका नाम है कमल दीप उन्होंने फिलिपकार्ट पे जाके एक फोन ओर्डर किया 11,000 रुपे का फोन था दो दिन के बाद डिलिवरी बॉई आया देने को उन्होंने फोन लिया और साथ में 20 बार चाकू से उनको कोपा जी हाँ उन्होंने पता नहीं क्यों किया लेकिन जो न्यूज आई है उसमें ऐसे बताया है कि लेट कर दिया डिलिवरी बॉई ने फोन देने में इसलिए उन्हों नहीं किया वो जो डिलिवरी बॉई है 28 साल का लड़का है वो अभी भी जूंज रहा है अस्पताल में मौत और जिंदगी के बीच में लेकिन दोस्तों एक बात कह दूए ये क्यों करते हैं कोई भी क्यों करेगा 11,000 का फोन इसके लिए किसी की जान लेना अन्बिलीवेबल और उतना ही नहीं दोस्तों 11,000 तो दिये नहीं वो फोन ले लिया वो लड़के को 20 बार गोपा और साथ में 40,000 जो उसके पास कैश थी कैश ओन डिलिवरी जब कलेट करते हैं पैसा देते हो तो वो उसके पास कुछ पैसे थे वो कलेक्ट किये उसने और उसके भाई ने साथ में मिलके और फरार हो गए दोस्तों ये कैसे हो सकता है आप मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएए कि आपको क्या लगता है ये सो और दोस्तों अब वक्त हो गया हमारे ट्राकिंटेक टेकनोलोजी फन फैट का जी हां आज के जो हमारे फन फैट से वो इमेल के आराउंड है हमारे सभी के इमेल एड्रेसे आजकल एंडरोईड के वजह से हमारे पास अगर इमेल एड्रेस नहीं होगा था 1971 में जी हां उस वक्त इंटरनेट भी नहीं था और उन्होंने यह चमतकार कर दिया जो आज हम 370 करोड इमेल अकाउंट से उन्हें पता नहीं था उस वक्त पहला मेसेज जो भेजा रे टॉमिलसन ने वो खुद को भेजा एक कम्प्यूटर से दूसरे कम्प्यूटर पे पहली बार उन्होंने खुद को मेसेज भेजा टेस्ट मेसेज था और अग्दरेट जो है वो भी उनी का अविशकार था दोस्तों वो बेसिकली क्या था नाम एट लोकेशन ऐसी किया था उन्होंने और आज कल होता है नाम एट दोमेन ने जी हाँ और आज 370 करोड़ लोग इस्तिमाल करते हैं इमेल 2700 करोड़ इमेल दिन में भेजे जाते हैं लेकिन दोस्तों उसमें से 60% जो होते हैं वो स्पैम होते हैं तो दोस्तों यह थे हमारे कुछ fun facts इमेल के बारे में और दोस्तों आज के हमेरे ट्रैकिंटेक न्यूज एपिसोड 66 में इतना ही अगर अच्छा लागा तो लाइक ज़रूर कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजेगा पुस्तों इस वीडियो में थाइए अगले वीडियो तक